अजय हिन और मैं आप सभी प्यारे बच्चों का खुश रहने वाले बच्चों का मेहनत करने वाले बच्चों का स्वागत करता हूं मेरा नाम है अतुल धिमान आज जो है हम लोग भी बच्चा काफी ज़ादा जुड़ गया है तो इन बच्चों का नाम लेना तो बनता है क्योंकि ये बच्चे पहले से वेट कर रहे हैं तो चलिए वेरी गुड बहुत अच्छा है आपको देखके बहुत खुशी होती है जगदीश एंडिये ओनली सुमेट निधी अमित क्रिस्टल दर्शन टिकेश निधी पीहू अंकिता अक्तर अम्रेथ सत्यम ठीक है सुर्भी विक्की जैव करके । के पीएस वेरी गुड वेरी गुड तो बचौ एक बर आपने क्या करना हैं आपको Might smiling कर देना इस session को और that's it इतनी सी बात है इतनी सी बात है तो चलो शुरू करते हैं class को और बचो आज का जो पैटन है वो मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूं very good morning to everyone very good morning to everyone आज हमारा बहुत जबर्दस दिन जाने वाला है इसका हमें confirmation मिल गया है है की नहीं चलिए तो अब बात ऐसी है बचो कि आज का जो पैटन होने वाला है current affair का वो कुछ इस तरीके से होगा कि थोड़े बहुत जो है mcqs मैं अभी आपको कराऊंगा कुछ mcqs 2-4 mcqs हो करेंगे headlines के उपर बात करेंगे ऐसके बाद हम लोग बात करेंगे फिर से थोड़े से mcqs के बारे में और उसके बाद एक खास चीज है वो खास चीज है करेंब है points जो है वह बात है तो उस चीज को हम लोग थोड़ा सा discuss करेंगे end में समझज गया आप लोग तो यह खास चीज के लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना इंतजार नहीं करना जैसे जैसे मैं काम करूंगा वैसे वैसे आपने काम करना है है की नहीं चलिए तो शुरू करें चलिए तो शुरू करते हैं अपनी क्लास को और आज का जो पहला आपका सवाल है वो आपके स्क्रीन के उपर ये रहा है ना बताईएगा मुझे वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरेवान जल्दी बताईएगा आपके हिसाब से इसका उत्तर क्या है है ना तो यूनियन मिनस्टर फॉर दे रोड एंड ट्रांस्पोर्टेशन नितिन गटकडे जी अन्वील द फॉर्स्ट मीथनॉ -dursal run-bus in which city शाबाश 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 जतना भी बता है जल्दी से जल्दी आंसर देना शुरू कर दो है कि वह सर्थ भेड वेरी गोड भेरी गोडरी गोडी शर्ब क्लास का रहा है सन यह मुझे बताईएगा कि Union Environmental Minister जो है भुपेंद्र यादव उन्होंने इनाउगरेट किया अटू डे जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिबल है ना कौन सी सिटी में बताईए बताईएगा कौन सी सिटी में शाबबाश ओके ओके वरी गुर्ड तो इसका अंसर क्या बच्छो इसका अंसर बैंगलूरू है नहीं इसका अंसर है नहीं दिल्ली नहीं दिल्ली में यह फेस्टिबल शुरू हो रहा है ठीक है चलिए डेटेल में नहीं जाएंगे वर्ल्ड का कहां पे हुबली धारवार रेल्वेब प्लाटफॉर्म यह बताईएगा यह जगा कहां पे लोकेटेड है शाबबाश बहुत बढ़िया अच्छा जिस जिस बच्चे का सही उत्तर आ रहा है वो फटाफट लाइक कर देगा सर सौरी एक क्वेशन क्लेर करना था आपने जो कल्कोंशन बताया था पोपी कल्टिवेशन वेज़ा आपने को लाता की में खेती है बट टेंदेटर आपने जो सवाल पूछा है कि आपने जो यार देखो पते क्या है वह पॉपी और पॉपी जो प्लांट है या फिर हम लोग जो भी उसमें लिखा था उसका मैंने ट्रांसलेशन कर दिया था गूगल ट्रांसलेशन से तो जो उस में गूगल ट्रांसलेशन में आ रहा था मैंने वही आपको बोला right वैसे इंग्लिश की ट्रांस इंग्लिश जो है वह आप उसको फॉलो कीजेगा राइट इसका अंसर बता दीजे शाबाश जल्दी बताइएगा मेरे को वेट नहीं करना है ठीक है तो इसका अंसर है बच्छो करनाटका करनाटका का करनाटका में यह हुबली दारवार प्लाटफॉर्म स्थे थे अब बताइएगा 18th meeting of Chief Justice of the Supreme Court of Shanghai Corporation Organization Member State was held in which city बैंगलूरू, नियुडेली, भुवनेश्वर, जूतपूर। आप बोलेंगे सर यह सवाल ना यह सवाल आपने नहीं कराया कोई बात नहीं है हर सवाल आपको अभी मैं थोड़ी कराऊंगा अभी थोड़ा सा नया सीख लेते और इसको मैं कवर करूंगा न्यूस के अंदर इसको कवर करूंगा, टेंशन नहीं लेने का, चलिए, मेघा ने आंसर जो दिया है वो सही आंसर है, वैसे बाकियों ने भी सही आंसर दिया है नई दिल्ली, नई दिल्ली में यह SCO की जो आपको शांगय कोपरेशन और इसेशन है, उनके जो मेंबर स्टेट है, उन मेंबर स सारे के सारे आपस में बैठे हुए हैं, नई दिल्ली में, चीक है, तो याद रखेगा, चीक है, चलिए, यह क्लेर हो चुका है, अब चलिए, शुरुवात करते हैं हम अपने पहले हेडलाइन के तरफ, देखे, अरे वह, देखे, बात ऐसी है बच्चो, कि वर्ल्ड फूड इंडिया जो है, दो हजार तेईस, क्या है, वर्ल्ड फूड इंडिया दो हजार तेईस, कहां पे हो रहा है, नई दिल्ली के अंदर हो रहा है, यह आप याद रखेंगे, बिल्कुल याद रखेंगे, आप देखे, यह जो वर्ल्ड फूड इंडिया दो हजार तेईस है, इ अगती मैदान में किया जा रहा है नए दिल्ली के अंदर या भी और्गनाइज नहीं होगा ये नेवंबर के महीने में और्गनाइज किया जाएगा राइट बट अपने लिए इंपोर्टेंट हो गया है ठीक है अब इसको और्गनाइज करने वाली जो मिनिस्ट्री है आप सब लोग जो है इसको लिख दीजेगा तो वर्ल्ड फूर्ड इंडिया जो है वर्ल्ड फूर्ड इंडिया इसका ये सेकेंड एडिशन है कहां पर हो रहा है न्यू डेली में हो रहा है और इसकी जो फूर्ड प्रोसेसिंग इंडस्री है वो इसको और्गनाइज कर रह यह train दिख रही है आपको दिख रही है सच बताइए का यह train दिख रही है आपको अच्छा यह Metro है और इस Metro में आप यह देखेगा कि कोची Metro जो है क्या कोची Metro मैं इसके अंदर जादर डीटेल में नहीं जाओंगा सिर वन लाइनर आप से सवाल पूछा जाएगा पूछा जाएगा कोची मेट्रो वो बन गई है पहली मेट्रो to accept the digital currency for parking, समझ गया आप लोग? ठीक है? ये मेट्रो जो है, ये कोची मेट्रो है, ये कौन सी मेट्रो है? कोची मेट्रो है, जो अब बन गई है पूरे भारत में पहली मेट्रो, जो क्या accept करेगी? digital currency जो है वो accept करेगी सही बात है digital currency जो है accept करेगी for parking के लिए किसके लिए बचो parking के लिए समझ गया आप लो तो आप इसको याद रखेगा digital currency accept करेगी parking के लिए बस इतना याद रखना है इसके अलावा कुछ याद नहीं रखना चलिए अब एक चीज है एक शांदार चीज है वो क्या है देखिए IRCTC हमेशन न्यूज में रहता है कुछ ना कुछ नया नया करता रहता है IRCTC है क्या इंडियन रेलवे catering and tourism corporation क्या है बच्चों इंडियन रेलवे IRCTC क्या है इंडियन रेलवे catering and tourism corporation ठीक है यह इक्लेर हो गया IRCTC ने अनाउंस किया है कि हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं भारत नेपाल आस्ता यात्रा टूर क्या कर रहे हैं भारत नेपाल आस्ता यात्रा टूर तूर जिसमें हम लोग क्या करेंगे एक ट्रेन चला रहे है जिस ट्रेन का 10 दिन का सफर होगा आप ट्रेन में बैठ गे थे ट्रेन में बैठने के बाद आप 10 दिन क्या करेंगे चार pilgrimage साइट में घुमेंगे आपको घुमाईगी ट्रेन ठेक है और अपने देश का जो अपने अभिमन्यों ने बोला बोला जाएगा दिखाया जाएगा अपने देश को ठेक है तो यह है बेसिकली देखो अपना देश यह जो मुहीम चली है ना जैसे इन की टिकट लेगा बैठना चाहेगा इस फ्रीन में तो इस फ्रीन के माध्यम से आपको आपके ही देश के बारे में जागरुक कराया जाएगा बताया जाएगा कि हमारे देश में क्या खास चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं है कि नहीं तो यह initiative देखो अपने देश के तहत आता है चलिए और थोड़ा सा इसके ओपर डिसकस कर लेते हैं ठीक है तो यह आयार सी टीसी का इनिशेटिव है पहला सवाल दूसरा सवाल इस इनिशेटिव का नाम क्या है भारत नेपाल आस्ता यात्रा टूर ठीक है दूसरा सवाल तीसरा सवाल क्या है तीसरा सवाल क्या है तीसरा point कै है? वो मैं आपको बताता हूँ. तीसरा point है ये, कि Indian Railway ने announce कर दिया है tour package, ठीक है? अब इसमें क्या है? इसमें बच्चों, 10 दिन तक जो है, जो मैंने अभी आपको बता है, 10 दिन तक आपको tour कराया जाएगा. कितनी sites का? 4 pilgrimage sites का आपको tour कराया जाएगा. ठीक है? अ इसको किया जा रहा है, ताकि जो है लोगों को अपने देश के बारे में पता चल सके. चीक है, अब ये destination कौन सी है, जो 10 दिन तक आपको tour कराया जाएगी? राम जन्म भूमी टेंपल हो गया, हनमान गढ़ी हो गया, सर्वियो घाट हो गया, नंदनी ग्राम हो गया, आयोध् सारे है, अब आप बोलेगे सर, ये सारे लर्न करने है, नहीं लर्न करने है, सिर्फ आप इतने पढ़ लीजे, हैना कि कल को आप ऑफिसर बन गए और आपको थोड़ा बाद छुट्टी मिला, कि इमाल लीजे, कि छुट्टी मिला तो आप इस ट्रीन में बैठ के आप सफर कर होके आगे, है कि नहीं, तो तब की बात कर रहा हूं, अभी ये सवाल तो इतना नहीं पूछा जाएगा, इतने सारे एरियास को लर्न करने है, इस अ क्वाइट डिफिकल टास्ट टू परफॉर्म, हैना, चली, अब बात करते हैं, जी ट्वेंटी की, हैना, जी ट्वेंटी क कि पिछली कितनी मीटिंग्स जो है, वो हुई है, हैना, कन्फ्यूजन हो जाती है, तो मैं आपको पिछली जतनी भी जी ट्वेंटी की इंपॉर्टेंट मीटिंग्स है, सम्मिट्स है, वो सारे मैं लेकर आ रहा हूं, जो जो आपके एक्जाम में आएंगी, हैना, ठीक है, तो चलिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, क्योंकि देखें, जी ट्वेंटी की जो प्रेजिदेंसी इस साल वो किस के पास है, जी ट्वेंटी की प्रेजिदेंसी किसके पास है, अब देखें, उसी हिसाब से देखा जाये, तो फॉर्थ वाई ट्वेंटी के अ resultation सम्मे 11 मार्च को पूने महराष्रा के अंदर ठीक है इंपोर्टेंट है बिलकुल भई इंपोर्टेंट है दूसरा पॉइंट क्या है कि first environment and climate sustainability working group ठीक है first environment and climate sustainability working group जो है ये भी जी 20 के meeting का ही हिस्सा है गुजरात में है 27 39 मार्च गांधी नगर के अंदर आपने ये डेट्स लर्न नहीं करनी है ये डेट्स इंपॉर्टेंट नहीं है इंपॉर्टेंट है कि पर्टिकलर मीटिंग कौन सी जगा पर हुई और एक सवाल पक्का पूछा जा सकता है क्योंकि इसका कारण ये नहीं है कि एक्जाम से रेलेटेड समझ गया आप लोग क्लेर हो गया उसके बाद सिवल 20 जो है सी 20 के इनसेफिशन मीटिंग नागपुर महराष्टरा में होगी सीके उसके बाद फॉर्स लेबर 20 एल 20 मीटिंग जो है वह अमरत सर्पंजाब में होगी उसके बाद सेकेंड बिजनस ट्वेंटी G20 मीटिंग जो है आईजोल मिजोरम में होगी और G20 foreign ministers meeting कहां पर होगी नई दिल्ली में होगी तो याद रखे जो main meeting है G20 की जिसे foreign ministers meeting जहां पर foreign ministers मैठेंगे मिलेंगे या फिर आपका chief justice की meeting हो गई या फिर आगे जाके उनकी meeting होगी प्रदान मंत्रियों की meeting होगी तो वो नई दिल्ली में बाकी सारी चीज़े यहां वहां यहां वहां उनको किया गया है समझ गया आप लोग इतना clear है इतना clear है सबको इतना clear है बताओ सबको clear है एक बार अपनी आखों से यह चीज़े scan कर लो बस ऐसे पढ़ लो labor meeting कहा होई है C20 कहां पर होई है फिर उसके बाद कौन स sustainability कहां पर होई है एक बार इसको अपनी आखों से निकाल लो मैं यह नहीं कह रहा कि अभी का अभी याद रख लो अभी का अभी याद रख लो और यह PDF वगेरा अगर आपको चाहिए होगा तो आपके लिए benefit है अतुल धिवान सर टेलिग्राइम चैनल वहाँ पर आप जॉइन कर सकते हैं ठीक है वहाँ पर मिल जाएगा कि सुमेथ कह रहे हैं सर लिख लिए नोट बुक में बहुत बढ़ी चीज अच्छी चीज चले अब आगे चले आगे चले वेरी कुल वेरी गुड अब यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं यह जानते हैं कौन है यह कौन है हमारे डि वाई डी वाई चंद्रचूर डिवाइद चंदरूचो यह कौन है CGI एना Chief Justice of इंडिया है हमारे ठीक है तो यह यहाँ पर क्या कर रहे हैं बेसिकली यह मीटिंग हो रही है स्सीयों की शांगाय कोपरेशन ओर्गनाइजेशन सारी चीज़े बताऊंगा मैं सारी की सारी चीज़े बताऊंगा स्सीयों की मीटिंग है एस स्सीयों की मीटिंग के अंदर जितने भी मेंबर्स है उन मेंबर्स के उन मेंबर्स के CGI की मीटिंग है ये CGI की मीटिंग है चीक है कहाँ पर है सब आपको पता है नई दिल्ली के अंदर है वेरी गूड वेरी गूड ठीक है तो इनके बारे में थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं क्या है तो ये कौन सी मीटिंग है ये 18th मीटिंग है याद रखेगा अठारवी मीटिंग है ये थोड़ा सा याद रख लेना दोस्त 18th मीटिंग है ठीक है कौन सी मीटिंग है 18th मीटिंग है शांगाय कॉपरेशन ओगनेजीशन की शांगाय कॉपरेशन ओगनेजीशन कहाँ पर है नई दिल्ली के अंदर कहां पर बचो नहीं दिल्ली के अंदर ठीक है आपको पता है यह किसकी अध्यक्षता में meeting कंडक की जा रही है डीवाई चंदरचूड जो कि आपके कौन है नियाएधीष प्रमुख नियाएधेश यह दो दिन की है जहां पर सारे के सारे SEO members जो है वो they will take part तो इतना आपने याद रखना है अब पॉइंट क्या है कि आपको 100% आपके exam के अंदर किसके बारे में पूछा जाएगा SEO के बारे में पूछा जाएगा शांगाई cooperation organization के बारे में पूछा जाएगा एक static सवाल है ना तो हम कैसे उसका answer देंगे मैं बता देता हूँ देखिए यह जो SEO है मतलब शांगाई cooperation organization इसको create किया गया था 2001 में कब किया गया था 2001 में बोलेंगे साथ में 2001 में इसको create किया गया था तो जब इसको create किया 2001 में तब इस पह पांच मेंबर थे कितने मैंबर थे पांच कितने थे पांच है ना पांच इसमें मेंबर थे तो यह ब्याइट मीन सिसको कहा जाता था शांगाय 5 कि जांगाय 5 मेरे नाम के spelling है A-T-U-L अतुल और धिमन D-H-I-M-A-N और सर ठीक है ऐसा है राइट शांगाय फाइफ तब इसमें पांच मेंबर थी आप से सवाल पूछा जाएगा कि जनाब बताईएगा कि स्टार्टिंग में जितनी भी कंट्रीज थी का वो कौन सी कंट्रीज थी तो कौन सी कंट्रीज थी पांच कंट्रीज थी पांच कौन सी थी वच्चों बताओ कजाकिस्तान किर्गिस्तान चाइना रशिया और ताजिकिस्तान ठीक है तो कैसे लर्ण कर सकते हैं जैसे का की है ना का की आर सीटी ऐसा कुछ लर्ण कर सकते है देखे का का फॉर कजाकिस्तान की फॉर किर्गिस्तान ऐसा कुछ हो गया और आर-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई- ठीक है यार ऐसे मत करो कम से कम जितने बच्चे देख रहे हैं उतने तो लाइक करो कम से कम जितने बच्चे देख रहे हैं उतने तो लाइक करना बनता है कि ने बनता है ऐसे ना करो यार इतना खराब इस तरीके का और यहां पर किया जाएगा अब यहां से एक सवाल आपका पक्का बनेगा आपके एकजाम में सबीं पक्का क्योंकि कि देखिए कि अप्पुप का जो सम्मेट होता है हर साल होता है 2021 में हुआ दुशाबी ताजिक इस्तान में यह आपका एक्जाब captain में पूछा गया था सवाल है दुशाम बे ताजिक इसतान में यह पूछा गया था और यह सवाल अब भी पूछा जा सकता है पिछले साल का SEO भी तो पूछा जा सकता है और SEO Summit अब जो होस्ट होने वाला है वो इंडिया की तरफ से होस्ट होगा मतलब अब SEO Summit हमारे देश में होगा आप समझें तो इसका मतलब यह है कि SEO मतलब शांगाई कॉपरेशन जादा महतपुन हो जाती है हमारे लिए हैना तो याद रखेगा पहला कहांपर हूँभा दुशांबे में कहां पर खुखा One Senin ести को अने देशांब तीसरा कहां पर होने वाला है इंडिया में होने वाले शाबाज बहुत बढ़िए अब दिखिए जो founding members थे वो कौन-कौन से थे जैसे हमने पढ़ा था ना founding कौन थे का के आर्टी सी है ना यह founding थे है ना बट इसके साथ दो मेंबर और जुड़ गे, कितने दो मेंबर और जुड़ गे थे, ठीक है, तो दो मेंबर और कौन से जुड़े थे, इंडिया और पाकिस्तान, दोनों को एक साथ ही जोड लिया था, अब हम सोच रहे थे भाईया, हमको तो जोड लिया, S.C.O. का, हमें पता लगा, भाई, हमारे साथ ही, हमारे साथ साथ ही, पाकिस्तान को भी जोड लिया, देखे, यह तो इंडिया और पाकिस्तान को एफिशली जोइन करवा दिया था, this organization 2017 में, समझ गया, आप लो, 2017 में इंडिया पाकिस्तान भी इसका अफिशल मेंबर बन गया, शमझ गया आप लो, तो यह बह एक्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि बही बता दीजे कि इनीशल जो founding member थे SEO के वो कौन थे आप बोलेंगे सर ये तो current affair का हिस्सा नहीं है ये हमने नहीं पढ़ा लेकिन ये current affair में अगर इस तरीके से पढ़ोगे तो आपको ये चीज भी पता होनी चाहिए और आप exam में भ कोई भी सवाल SEO मतलब शांगाय कॉपरेशन ओगराइशेशन से दूर ना हो ठीक है अब देखें ये जो SEO है शांगाय कॉपरेशन ओगराइशेशन इसको 2001 में फाउंड किया था मैंने बता दिया आपको सबको है ना इसका जो हेड़कॉर्टर है बच्चों वो कहां पे है व है रखेंगे बैचिंग के अंदर है ठीक है अब एक और चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूं ताटेड सेकेटरी जनटरों जाइन मिंग इंडिया एक बार बूल दीजेगा, जैंग, मिंग, और इसके जो member countries है, वो इरान, चाइना, इंडिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रशिया, ताजिकिस्तान, उस्बेकिस्तान, जो है, यह सारी countries है, तो आप याद रखिएगा, इन सारी countries को learn नहीं करना है, मैंने कहा, initial जो founding members थे, उनको learn कीजे, वो कितने थे, पांच थे, ठीक है, इंडिया and पाकिस्तान ने कब जोइन किया, 2017 में किया, यह याद रख लीजेगा, that's it, SEO को कब गठत किया गया, 2001 में किया गया, यह याद रख लीजेगा, बस यह दो चार चीजे, learn करने वाली है, है कि नहीं, ठ क्या कर रही है, बताए, यह क्या कर रही है, यह योगा कर रही है, है कि नहीं, ठना, योगा कर रही है, चली, मुझे बताएगा, हमारां इंटरनाशनल योगा डे कब सेलिब्रेट किया जाता है बताईएगा मुझे इंटरनाशनल योगा डे कब सेलिब्रेट किया जाता है जल्दी बताईएगा इंटरनाशनल योगा डे कब सेलिब्रेट किया जाता है तो बोला गया है 21 जून को सेलिब्रेट होता है 21 जून तो सर सरकार ने क्या किया इस इंटरनाशनल योगा डे 21 जून को बहुत शांदार करने के लिए बहुत जादा लोगों तक योगा की जागरुपता फैलाने के लिए सरकार ने क्या किया है एक कैमपेंड शुरू किये है उस कैमपेंड का नाम है उस तीस का नाम है योगा मोहतसफ क्या है उसको योगा मोहतसफ ठीक है इस योगा मोहतसफ को और्गनाईज किया जा रहा है कहां पे दिल्ली का ताल कटोरा स्टीडियम के अंदर और जादे से जादा लोगों को इस योगा म के participate करें बहुत जागरुख होके participate करें ठीक है तो यह कौन organize कर रही है आयूश मिनिस्ट्री और गनाइस कर रही है योगा मोहतसव को आयूश मिनिस्ट्री और गनाइस कर रही है जो कि कहां पे नई दिल्ली में organize किया जा रहा है ठीक है मैंने आपको objective समझा दिया objective क्या यार लोगों को जागरु करना है कि योगा है हमारे देश की शान बान है ठीक है क्योंकि केवल और केवल 100 दिन जो है अब रह चुके है 21 आपका जून के लिए तो याद रखेगा यह तीन दिन का फिस्टिबल है यह तीन दिन का महत सब है जो आपने याद रखना है ठीक है चलिए आगे चलते हैं आगे यह है बच्चो पहला सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटिशन मैं क्या कह रहा हूं साई 20 डाट मींस सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटिशन 20 मीटिंग जो है यह कहां पे हो रही है गोहार्टी में बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है फर्स्ट सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटिशन क्या फर्स्ट सुप्रीम ओर्डिट इंस्टिटिशन 20 मीटिंग कहां पे हो रही है सब्सक्राइब आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इसका मतलब क्या होता है बताओ ब्लू इकॉनमी का मतलब है जैसे एकॉनमी बेस्ट डॉन आस बेस्ट डॉन जो सीव वाट बॉड़ी होती है इसका हिंदी में मैं बताता हूं क्या मतलब हुआ देखिए ब्लू इकॉनमी मतलब समुंदर से बहुत सारी चीज़े आप आपको मिलती है समुंदर से मचलिया मिलती है समुंदर से आपको बहुत सारा रिसोर्स मिलते हैं है ना नाच्रल गैस समुंदर से आपको खोदने पर आपको नाच्रल गैस भी मिलती है आपको क्रूड आयल भी मि बहुत सारी चीजे जो है समुंदर से मिलती है और समुंदर से बहुत बड़ी अर्थवेवस्ता चलती है आप देखें आपको मैं बताता हूँ जो साउथ इंडिया है साउथ हिंडिया वो समुंदर के resources से ही तो अपना काम चला रहा है आँ ना साउंथ इंडिया समुदर में के resources जो है जैसे जितनी भी एड़ चीज़े हैं समुंदर से मिलती है खाने पीने की चीजे मिलती है समुंदर से वह सारे समुंदर से चीजे लेके वह बेचता है खरीदता है कुछ बनाता है तो उससे उसके आर्थव्यवस्ता अच्छी है तो इसी को हम लोग blue economy कहते हैं ठीक है blue economy कहते है याद रखिएगा तो यह ecosystem है यह क्योंकि हम मोधी जी नहीं है है कि नहीं तो बात सिर्फ इतनी है कि मोधी जी जो है उन्होंने कुछ चीजे इनाउगरेट की है कुछ चीजे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनाउगरेट किया है वह चीजे हम लोग देख लेते क्या-क्या इनाउगरेशन उनका हुआ हुआ है चिक है क्या कि इनाउगरेशन उनका हुआ है जैसे पीए मोदी ने इनाउगरेट किया एरो इंडिया शो कहां पर बचो बैंगलूरू के अंदर यह 14th edition of एरो इंडिया शो यह आप याद रखेंगे 14th edition of एरो इंडिया शो बैंगलूरू के अंदर उसके बाद हम लोग बात करते हैं पीए मोदी ने इनाउगरेट किया फॉर्स फेज ओफ चौदा सो किलोमेटर लॉंग क्या दिली मुंबई एक्सप्रेस वे इन राजस्तान दोसा क के अंदर तो इतना इतना याद रख लिजेगा कि 1400 किलोमेटर का कोई लॉंग डेली मुंबई एक्सप्रेस वे वह भी इनाउगरेट किया है उसके आगे हम लोग देखते हैं इनाउगरेट किया है द्यानन सरस्वती का दोसोवा जनम दिन ठीक है इवेंट कहां पे न्यू दिल्ली के अंदर कहां पे न्यू दिल्ली के अंदर जल्दी बताइएगा कि दयानन सरस्वती दोस्तोवा बर्थ एनिवर्सरी इवेंट जो है कहां पे हुआ है बच्चों नई दिल्ली के अंदर उसके बाद आगे देखता है प्रधान मंत्री ने इनाउगरेट किया कोई कोई ऐसे यूनि ऐन मिनस्टर आफ स्टेट है या कोई भी वी कोई वी इनाउगरेट करता कूँ इतना इंपोर्ट नी होता mutual fund के नام से जाना जाएगा क्या Іज़ बंधन mutual fund के नाम से जाना जाएगा समझके आप लोग याद रखेगा पड़न mutual fund के नाम से जाना जाएगा जो लोग भी ऑपना पैसा लगा चुके हैं mutual fund के अंदर तो अब आपका जो bank है वो IDFC नहीं होगा अब आपका बंधन mutual fund के नाम से आपका bank होगा समझ के क्योंकि बंधन जो bank है बंधन जो bank है उसने IDFC को के mutual fund IDFC mutual fund को acquire कर लिया खरीद लिया तो इतना आपने याद रखते हैं इससे ज्यादा और इसमें कुछ खास है नीचीज right okay now this is a most most important news very very important news for all of you the British architect British architect architect on hotel Joe which building building ka design बनाते हैं किने building ka design करते हैं जैसे बुर्ज खलीफा एक बहुत कमाल का architecture है ना बुर्ज खलीफा ठीक है तो बिटिश के आर्किटेक्ट है डेवेट चपर फील्ड क्या है डेवेट चपर फील्ड जो है इनको मिला है आर्किटेक्टर की दुनिया का सबसे बड़ा ओवार्ड जैसे ऑसकर होता है अपना फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा ओवार्ड होता है वैसे आर्किटेक्टर की सब लिख दीजेगा एक बार सब के सब लिख दीजे चपर फील को कौन सब प्राइज मिला है प्रिंसकर प्राइज जो की आर्किटेक्टर की दुनिया का सबसे बड़ा प्राइज है समझ गे आप लोग सब समझ गे सब के सब वेरीकट उरीग तो बच्चो ये जो इनको मिला है यह हाई एंट्रैक्ट्यक्टर की दुनिया का पहला दूसरा पॉइंट यह कि यह 50 s while है कौन से है यह 50 second when एस प्राइज के तो इनको पहले बार नहीं मिला है यह पहले भी को मिल चुका है 51 लोगों को मिल चुका है यह 52 लोग परसन है डेविट साहब और इसमें यह जो अवार्ड था यह 1979 में इसको रखा गया था कब रखा गया था 1979 में इसको लाया गया था ठीक है यह आपने याद रखने हैं अब चलिए हम आगे करने से वाले mcqs जिसमें आपको बहुत मज़ा आएगा लेकिन उससे पहले बच्चों आपको कोई भी कोर्स लेना होगा अड़ा 247 का तो वाइफाइव एट लगा दीचेगा कूपन कोड दूसरी बात यह हमारा डिफेंस का माहा पैक होता है इस माहा पैक में क्या है यह मेरे खा आपको उन एक्जाम के कोर्स का अक्सेस आपको मिल जाता है मतलब कोई भी आगे आने वाले कोर्स होंगे एक्जाम के कोर्स होंगे या फिर पीछे होने वाले अभी जो चल रहे कोर्स हैं उन सभी एक्जाम का अक्सेस डिफेंस माहा पैक में आपको मिलता है तो यह वन स्ट क्यारी कराने के लिए यह हेल्प करेगा अब इसमें क्या है लाइफ क्लास पीडियाफ रिकॉर्ड इट सेशन सो अगर इफ यू डूंट आप नहीं जोइन करते हैं तो आप रिकॉर्ड इट सुन सकते हैं इसके अलावा कॉंटेंट आपको प्रीमियम मिलेगा मिलेंगे इसके अंदर सारी चीजें हैं जो आपको चाहिए आपके एक्जाम के सेलेक्शन के लिए बट उसको करने के लिए आपको वाइफाइव एटेट कूपन कोड लगाना पड़ेगा तो यह क्लेर हो गया और यह डिफेंस की टेस सेरीज है डिफाइन डिफेंस प्राइम टेसरीज इस टेसरीज का प्राइज 200-200 रुपया है जादा से जादा इस टेसरीज के द्वारा आप सारे के सारे सारे के सारे टेसरीज जो होंगी वो आप एकसेस कर सकते हैं यह है वाइफाइव एट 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 एस एस लगाना ज़रूर ना भूलिएगा क्योंकि एस से क्या है कि आप test series के लिए apply कर सकते coupon code ठीक है ये clear हो गया चली अब आपकी स्क्रीन के ओपर ये रहा सवाल जल्दी बताइएगा कि इंडियन railway इतना clear है इतना clear है बच्चो है ना हां अरे थोड़ा सा यार advertisement दिखाना पड़ता है समझा करो है इंडियन railway catering and tourism corporation has announced to start भारत-Nepal आस्तार यात्रा the train has been launched under which initiative किस initiative के तहर्ट जो है launch की गई बताओ जल्दी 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 बताईएगा अच्छा देखो अपना देश very good देखो अपना देश है क्लेर हो गया ठीक है यह के रहें अगे चलते है यूनिन मिनिस्टर फॉर रोड और ट्रांस्पोर्ट नितन गट करे अन्वील्ड दपरूस् यह तो दुबारा से आ गया बता दो एक बार फटाफट क्या आंसर है इसका बता दो इसका जल्दी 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 शाबाश शाबाश वेरी गुर्ड वेरी गुर्ड बैंगलूरू एना चली आगे देखते हैं टूडे जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिबल कहां पर इनागरेट किया जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ शाबाश शाबाश बहुत बढ़िया कॉमेंट सेक्षन एकदम घूमना चाहिए शाबाश वेरी गुर्ड वेरी गुर्ड बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया नई दिल्ली बहुत बढ़िया शांदार ऐसे ही कुछ दिनों बाद ऐसे ही आपके आंसर्स निकलना शुरू होंगे एकदम फटाक से जल्दी बताइए नरेंद्र मोदी एस इनागरेटेट दे लॉंगेस्ट इन दे वर्ल्ड प्लाटफॉर्म हुबली धारवाट ये लोकेटेट कहां पे जल्दी बताओ कहां पे लोक दिन दृटेट इसमी रहिए एडर। सी च्वर्स आपया इसरद्ध आपकिसे ज़ल्द बताओ ज़ल्दि बताओ ने थोड़ा से ध्रका स्में लिकाइब एकॉर्थ बहुद बहुत अच्छी चीजे बहुत अच्छी चीज़ई इसका है एक्मानजी नही दГली ठीक है नही बता वennen यखोड वेरी कॉड़ वेरी कुड कहां पे कहां पे गुहाटी में अरे गुहाटी कहां से आ गया यह QaTala-Nam पढ़ा था कुछ ताल कर्टोरा स्टेडियम ताल कर्टोरा स्टेडियम नहीं दिल्ली में क्योंकि 21 जून को होने वाला इंटरनाशनल योगा डे उससे पहले की शुरुवात है ये चीके विच आफ दो फॉल्विंग म्यूचल फंड कंपनी अस बंधन म्यूचल पंड जल्द शाबाश गाल कर्टोरा नहीं श्रे ताल कर्टोरा हाँ तीन दिन का फेस्टिबल एंडिया उनली वेरी गुड शाबाश बिल्कुल सही बिल्कुल सही निधी हाँ हाँ HDFC कहां से होगा अच्छा HDFC गलती से लिखा होगा IDFC है एना क्यूंकि HDFC तो यहां पर आप्शन ही नही सी म्यूचिल फंड अच्छा यह आपकी स्क्रीन के ऊपर सवाल अ कि बताये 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 एक दम रुकना नहीं चाहिए जादू मनी आई लव यू सर आई लव यू टू ब्रदर या सिस्टर जो भी है जल्डी जल्दी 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 बताये गा सब रच जबी वेरी गोलड़ वेरी गूर्ड बहुत शांदार आप लोग तो कमाल कर रहे हो यू यार हाँ चलिए चलिए डेविट वस डेविट डेविट करना है अब लास्ट में मैं आपके लिए अप डिफ convince की एक खास चीज़ लेकर आया हों डिफेंस से इले लेटेड लेकर आया हूं ठीक है तो अभी हाल फिलहाल के अंदर हाल फिलहाल मतलँ आजकल की बात है exercise लाप रोजे क्या नाम है ला प्रहुज जो है पिरौज ठिक है क्या है exercise ला प्रहुज या हिंदी में हम लोग पैरूज कह सकते हैं ला पैरूज exercise को गठत मतलब वो किया जा रहा है मतलब क्या हिंदी में बोलेंगे चल रही है ला पेरूज exercise चल रही है किनके बीच में पहला सवाल आपके लिए आ जाएगा ठीक है किनके बीच में है किनके बीच में है किनके बीच में बच्चो यह है नेवीज ओफ इंडिया इंडिया करेगा जपान करेगा फ्रांस करेगा यूके करेगा औस्ट्रीलिया करेगा तो मैं आप सभी से अब गुजारिश करता हूं गुजारिश छोड़िए मैं आपको कमांड कर रहा हूं और दे रहा हूं कि फटाफट यह जो लापरूस की कंट्रीज है वो जो पार्टेसपेट कर यह उनके बारे में उनका लिख दो कॉमेंट सेक्शन में फटाफट नाम जल्दी लिखना जल्दी लिखना और कोई न कोई ट्रेक निकाल के दिखाओ ठीक है जल्दी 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 शाबास क्योंकि बाइनियल एक्सरसाइज है वो बात करेंगे ठीक है जल्दी बताना ठीक है, कौन सी है, India, US, Japan, France, आपका Australia and UK, जल्दी बताईएगा, है ना, लिख दिया, सब के सब लिखे, हाँ, अब देखे, अब देखे, ये exercise को कहां पे कंड़क किया जा रहे है, it is a multilateral exercise, multilateral मतलब multiple countries are participating, ठीक है, second, third question, third question ये है, पूरा का पूरा जो एरिया है, अब ये है आपका Indian Ocean, कहां पे हिंद महासागर, ठीक है, अब इंडियन ओशन का ये पूरा का पूरा जो एरिया है, यह इंडियन ओशन रीजिन है ठीक है तो यहां पर पूरे के पूरे एरिया में अपनी यह इतनी बड़ी exercise हो रही है समझ गया आप लोग आपको मैं एक चीज और बताता हूं जियो politics ठीक है politics जोग्रिफी के बेयांड जैसे की देशों की राजनेती जो होती है वो तो देशों की होती है लेकिन जब पूरे विश्व में जो राजनेती चलती है उसको हम जियो politics कहते हैं आपको पता है इंडियन ocean region वो कितना ज़्यादा महतपूर हो चुका हार बड़ी महा शक्ति अपना डब्दबा बनाना चाहती है और उसको भारत के 7 तालमेल बफशाना पड़ेगा समझ गे तो इसलिए us भी हमारे साथ में रहता है UK भी साथ में रहता है फ्रांस भी साथ में रहता है और चाइना बिचारा यहां पर अलग थलग हो जाता है है कि नहीं सबज गए आप लोग तो इंडियन ओशन रीजन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रीजन है हमारे हमारे पूरे विश्व के लिए राइट तो इसमें कौन कौन सी फॉजे है जो पार्टेसपेट कर रही है मैंने आप सब को बोला था आपने सबने लिख भी दिया तो यहां पे सबसे पहले है जो रॉयल ऑस्ट्रीलियन नेवी है देखे हर ए एक फॉज का अपना अपना नाम होता है कंट्री के हिसाब से रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी बोला जाता है और ऑस्ट्रेलिया की नेवी को फ्रेंच नेवी फ्रेंच की नेवी को कहा जाता है इंडिया नेवी जापनीज मरीन टैम सेल्फ डिफेंस फोर्स यह कहा जाता है ज एक्सेस् साइज मतलब 2 साल के अंदर एक बार कंडक्ट होती है त्व एकशाइज सट लॉटा-इस के अंदर वं टाइम कंडग किनक किया rikt कैं समझें आप लोग इतना साथ आप कंड़क कर रहे हैं तो उनको जो है और जादा सही तरीके से मतलब होता है ना कि एक बढ़िया तरीके से क्या किया जा सके बताओ कॉडिनेशन हो पाए नेवी इसके बीच में क्योंकि देखिया आज के टाइम पे ना नेवी जो पावर है नेवी की जो पावर है वो बहुत ही जादा माइने करती है किसी भी देश की तरक्की के लिए अगर नेवी आपकी कमजोर होगी कुछ भी नहीं हो पाएगा नेवी पा पार्टेसपेट कर रही है इस थर्ड एडिशन ओफ मल्टिलेटरल एक्सरसाइज में और आइनेस जूती जो है वो भी पार्टेसपेट कर रही है समझ गया आप सबके सब लोग है ना तो अब बताईएगा जल्दी से जल्दी कोई दिक्कत डाउट आप सब जो हैं बड़े कि टेक्ट यहाँ से मुस्ली किस प्रकार के सवाल पूछे जाएंगे देखे किस तरी कौन सी एकसर साइस थी एना थर्ड एडीशन एकसर साहसॉसती यह बाय और STEP किया जाता है या दुली कंड़े किया जाता है चृइसे तो बई ऐनूल सा पार यह दो बार हो रही है बाइनली ठीक है यह याद रखेगा बहुत सारे सवाल बन जाएंगे ऐसे तो बहुत सारे बन जाएंगे समझ गए आप लोग तो मज़ा आया की नहीं आया मज़ा आना चाहिए बढ़ाई तो चलो करते रहते हैं अना मज़ा आना चाहिए ठीकेश पूजा हर्श श्रे विश् ओके एंडिये ओनली निधी वेरी गोड़ आमेथ शिंचान सुमेथ वेरी गोड़ विवेक चलिए सो आपका मैं ज्याधा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा या ज्याधा टाइम लूंगा नहीं अब जब काउंटेंट खतम हो गया तो फिर क्या ही करेंगे बात है ना तो करते रही है अच्छा जितने भी बच्चों का अब आगे सीडियस का टार्गेट है अब आगे सीडियस का टार्गेट है उनके लिए मैं स्पेशल करेंट अफेस ला रहा हूं मैं चाहता हूं मैं चाहता हूं कि जितना भी कारेंट अफेर मैं पढ़ाऊंगा सीडियस के लिए उस 100 out of 100 आपके सवाल आए मतलब अगर 25 सवाल करेंट अफेर से आते हैं तो आपके 25 सवाल करेंट अफेर मेरे सोर्से से आए इतना मैं पक्का करूंगा तो करना आपने यह है कि क्लास को अटेंड कर लीजेगा और पीडिफ आपको मिल जाएगी ठीक है चली तो मैं आप से मिलता ह नेक्स क्लास के अंदर और यह सेशन को लाइक वाइक कर देना और बढ़िया बढ़िया कॉमेंट मार देना दिक्कत क्या है है कि नहीं चलो थैंक यू और जैहन सी यू